तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दशरथ प्रधान और आप देखना शुरू कर चुके हैं CHHOTANAGPUR LIVE। आज एक मजेदार पॉडकास्ट होने वाला है, पहली बार ये चैनल में हो रहा है, जिसमें एक शख्स है। यूट्यूब एक ऐसा दुनिया है जिसमें एक छोटा से छोटा लड़का फॉर्च्यूनर तक का सफ़र तय किया है, इवन हेलीकॉप्टर तक का सफ़र भी तय किया है, आप देखे होंगे। तो आज हमारा जो यूट्यूब का एक सीरीज़ हमने स्टार्ट किया है, सफलता एक यूट्यूबर्स की कहानी, उसमें आज पहला शख्स जो हमारे साथ हैं वह है शशि कुमार जी। पहले उनके बारे में जानते हैं कि उनका होम टाउन क्या है, उनका स्टडीज़ के बारे में जानते हैं।
जी, I was born and brought up in Bihar. मैं बिहार में जन्मा था और बॉटअप तो नहीं कह सकता हूँ बिकॉज़ मेरे फादर जो थे आर्मी में थे, तो हमारी जहाँ जहाँ उनकी पोस्टिंग होती रहती थी तो मैं कभी दिल्ली कभी पंजाब हर जगह का सफ़र करते रहा। लास्ट में हमने स्टडीज़ को देखते हुए लास्ट में जमशेदपुर को प्रेफर किया और अभी मैं लास्ट सेवन ईयर से जमशेदपुर में ही हूँ। जो यूट्यूब का जर्नी रहा मेरे लिए काफ़ी वंडरफुल रहा। मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा मुश्किल था या बहुत ज़्यादा परेशानियाँ मुझे फेस करनी पड़ी, काफ़ी अच्छा था। और एक चीज़ जो कहते हैं ना कि अगर आप अपने हॉबी को लेके कोई काम कर रहे हो तो आपको कभी लगेगा ही नहीं कि आपने कोई काम किया है। तो मुझे कुछ ऐसा ही फील हुआ है अपने इस यूट्यूब के करियर को ग्रो करने में, क्योंकि मैंने बस अपने हॉबी को फॉलो किया है और पेट मुझे बचपन से पसंद थे, मैंने उसी को फॉलो किया, उसी की राह में आगे बढ़ा।
तो शशि जी ने पेट के बारे में बात किया, तो आप लोगों को थोड़ा बहुत जानकारी अब तक हो चुका होगी। इनका पेट से रिलेटेड ही चैनल है। इनका चैनल का नाम है Pet Hobbies Hindi, जिसमें आसपास 50000 से उनका ऊपर सब्सक्राइबर है। तो इनका जो स्कूलिंग आपका कहाँ से हुआ वो जानने की कोशिश करते हैं कि कितना तक आपने पढ़ाई किया और एज ए प्रोफेशनल कैरियर में आप आ, क्या करते हैं।
स्कूलिंग मैंने जमशेदपुर से ही की एंड अभी मैं लास्ट फाइनल ग्रेजुएशन किया है मैंने। उसके बाद से मैं अकाउंटेंट का जॉब भी कर रहा हूँ और साथ ही साथ यूट्यूब को भी मैनेज कर रहा हूँ।
तो ये जो पॉडकास्ट रहेगा इसमें बहुत ही सिंपलिस्टिक तरीका से समझाएंगे, कुछ भी आ, मतलब क्लिक बेट नहीं रहेगा, कुछ भी जो आपका स्क्रिप्टेड नहीं है, जो नेचुरल रहेगा। तो हम कुछ सवाल जो है शशि जी से करने वाले हैं, वो हम नोट डाउन करके लाए हैं, क्योंकि तैयारी करना बहुत ज़रूरी होता है, क्या पूछना क्या नहीं, क्योंकि यूट्यूब एक बहुत बड़ा चीज़ है। इसमें बहुत ही आप बता सकते हैं कि यूट्यूब जो धीरे धीरे 2014, 13, 14 के बाद धीरे धीरे हर दिन यूट्यूब ग्रो किया है, तो यूट्यूब बहुत ज़्यादा एक कॉम्प्लेक्स हो चुका है। और इनका जर्नी, अच्छा हम इतना जानना चाहेंगे, आप यूट्यूब कब से स्टार्ट किए, कौन से साल से स्टार्ट किए?
मैंने एक्चुअली यूट्यूब स्टार्ट किया था 2018 से और मुझे उसके बारे में उस टाइम कोई आइडिया नहीं था कि कैसे वर्क करता है एंड ऑल। मैंने जस्ट देखा था कि इसमें एक वीडियो अपलोडिंग करने का ऑप्शन आता है और मुझे जिस चीज़ के बारे में नॉलेज था, जिस चीज़ में मेरी हॉबी थी, तो मैंने सोचा क्यों ना एक वीडियो डाल दूं ताकि जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास है लोगों तक पहुंचे।
और कभी मैंने ये पैसा ये कमाने के मकसद से कभी स्टार्ट नहीं किया था। और जो न्यू यूट्यूबर्स हैं उन्हें भी मैं यही कहूँगा कि अगर आप सिर्फ अर्न करने के लिए आना चाहते हो यूट्यूब पे तो प्लीज़ मत आओ, क्योंकि जब आपको एक साल तक छः महीने तक रेवेन्यू नहीं मिलेगा ना, तो आप ऐसे ही बोर हो जाओगे, उस चीज़ को छोड़ दोगे, तो वो जो छः महीना एक साल आपने वेस्ट किया है वो आपका लौट के नहीं आने वाला। पैसा लौट के आ सकता है बट टाइम एक बार गया तो लौट के नहीं आता है। तो मैं उन्हें यही कहूँगा कि अगर आपकी वो हॉबी नहीं है, अगर आपका उसमें पैशन नहीं है, तो प्लीज़ उस फील्ड में मत जाइए। आप उस टाइम को अपने स्टडीज़ में लगा दो, उस टाइम को अपने प्रोफेशनल करियर में लगा दो, वो ज़्यादा बेटर रहेगा।
तो जो पहला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो हम पूछते हैं कि आपको आइडिया कैसे मिला Pet Hobbies Hindi क्रिएट करने का? तो हालांकि ये आप बता चुके हैं कि आपको पेट में बहुत ज़्यादा शौक था, पहले से आपका ये हॉबी रहा है, तो इसीलिए आपको इसको चैनल, इससे रिलेटेड चैनल बनाने में कोई दिक्कत नहीं आई हो, आपको सोचना नहीं पड़ा होगा कि मेरा
जी हाँ। नहीं, मुझे कुछ सोचना नहीं पड़ा। इनफैक्ट जो मेरा हॉबी था मैंने नाम भी कुछ वैसे ही रख दिया, पेट हॉबीज़। एंड मैक्सिमम जो हमारे uh, जो सुनने वाले हैं वो ऑब्वियसली इंडियन हैं, तो हिंदी को प्रेफर करेंगे। तो मेरे चैनल का नाम भी जो था मैंने कुछ कॉम्प्लिकेट नहीं किया, डायरेक्ट Pet Hobbies Hindi. तो ये काफ़ी सिंपल रखा है मैंने अपने यूट्यूब के करियर को।
हाँ। तो जो youtube channel क्रिएट करने वाले हमेशा जो भी अब भी जो क्रिएट करना चाहते हैं, जो अब भी सोचते हैं कि youtube channel बनाएं और थोड़ा बहुत रेवेन्यूज़ कमाएं, थोड़ा नाम शोहरत कमाएं, तो हमेशा वो नाम को लेकर कंफ्यूज रहते हैं कि क्या नाम रखिए जो वायरल हो जाएगा, कैसे शॉर्ट रहेगा, बड़ा रहेगा। तो नाम को लेकर हमेशा से एक कंफ्यूजन बना रहता है, नाम को लेकर काफ़ी सोचते हैं। तो आपको नाम नहीं सोचना है, आप नाम भी कुछ भी क्रिएट करें, यदि आप कंटेंट अच्छा बनाएंगे और कंटिन्यूटी रखे रहेंगे तो आपका हर नाम हिट हो सकता है।
जी हाँ, बिल्कुल। ये तो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। अगर आपने वर्क किया है, आपने अपना थोड़ा सा एफर्ट दिया है, तो थोड़ा सा एफर्ट कायनात भी आपके लिए लगा देती है, यूट्यूब भी देता है आपको थोड़ा सा थोड़ा सा बेनिफिट देता है। एंड नाम जो है ना एकदम सिंपल और कैची रखिए तो बहुत अच्छा रहेगा। कैची इन द सेंस जैसे Pet Hobbies Hindi, इसमें हिंदी भी है, पेट भी है, मतलब आपके पूरे चैनल को डिफाइन कर दे रहा है आपका नाम, ठीक है।
हाँ।
तो ये काफ़ी ज़्यादा सिंपल रखा है मैंने और यही सजेशन भी दूंगा मैं सब बाकियों को भी।
जो आपका शुरुआत का स्ट्रगलिंग डेज कैसा रहा आपका?
शुरुआत में स्ट्रगलिंग डेज तो नहीं बोलूँगा, क्योंकि अ, ऐसा नहीं था कि घर वाले मना कर रहे थे या ऐसा भी नहीं था कि घर वाले सपोर्ट कर रहे थे। It was just that कि मैं अपने टाइम का पूरे दिन का आधा घंटा मैक्सिमम मैं देता था यूट्यूब पे, और वो भी तो ऐसा नहीं कि रेगुलरली, ज़रूरी नहीं है। आपके पास जब तक कोई इन्फॉर्मेशन वाला कंटेंट नहीं है, जब तक क्वालिटी कंटेंट नहीं है, तो उसको पोस्ट करने का क्या फ़ायदा है। अगर आप बस कंटेंट डालते जा रहे हो जिसका कोई वैल्यू नहीं है, जो लोगों तक जा रही है बट उन्हें वो पसंद नहीं आ रहा है, तो हो सकता है आपको जिसने सब्सक्राइब किया होगा वो भी अनसब्सक्राइब कर दे।
तो मैं बस जब भी मुझे क्वालिटी मिलता था, जब भी मुझे ऐसा लगता था कि हाँ, ये चीज़ लोगों तक पहुँचनी चाहिए, बस मैं उन चीज़ों को कैमरा उठाया, वीडियो बनाया एंड डाल दिया। इससे ज़्यादा कोई मेहनत नहीं लगती थी। थोड़ा बहुत एडिटिंग में अगर वो आपको खुद से आता है तो बहुत बड़ी बढ़िया चीज़ है। अगर आपको कहीं से हेल्प लेनी पड़ती है तो मे बी आपको पे करने पड़ सकते हैं। तो इसलिए मैं स्ट्रगलिंग नहीं बोल रहा हूँ बिकॉज़ मैंने एडिटिंग खुद से सीखी।
हम्म।
मैंने खुद से यूट्यूब से ही एडिटिंग सीखी कि कैसे की जाती है और मैंने अपने चैनल को उसी तरह से ग्रो किया।
हम्म
ज़्यादा उसकी वजह से मैंने अपने पढ़ाई को भी डिस्टर्ब नहीं होने दिया, ज़्यादा जॉब को भी डिस्टर्ब नहीं होने दिया। तो काफ़ी स्मूथ रहा है मेरा जर्नी।
तो शशि जी से हम इतना जान सकते हैं कि इन्होंने कंटेंट को यूजफुल रखा है, ऐसा वीडियो बनाया जो आगे वाला जो देखने वाला है उससे पसंद आए, जो व्यूअर है उसका दिल को, उनका दिल को छुए, तो इसीलिए इनका चैनल ग्रो हुआ। और बाकी जो जैसे जोश टॉक वगैरह में दिखाया जाता है बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन, बहुत ज़्यादा स्ट्रगलिंग, ऐसा आपको नहीं करना है। लाइफ को हर प्रोसेस को एंजॉय करना है, हर जर्नी को एंजॉय करना है। यानी कि यूट्यूब का ही बात नहीं है, आप लाइफ में मान लीजिए प्रोफेशनल है, आप यदि गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर आप आ, कुछ एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर लाइफ में आप कुछ भी करना चाहते हैं, तो उसको यदि प्रोसेस को आप एंजॉय करते हैं तो बड़ा खुशी से, बड़ा कामली आपको कंटिन्यूटी रखने से, आ, आपका जो कंटेंट है, आपका जो काम है, उस पर फोकस रखने से आप आराम से आप हासिल कर सकते हैं।
हाँ, बिल्कुल।
दूसरा क्वेश्चन हम पूछना चाहेंगे कि आपका पहला वायरल वीडियो, यानी कि आप कितना वीडियो डालने के बाद आपका वीडियो पहला वायरल हुआ जिसमें आपका चैनल मोनेटाइज हो गया?
तो मेरी जो फर्स्ट वीडियो थी वो मैंने नॉर्मली अपने जो मेरा पेट डॉग है उसके साथ बनाई थी एंड वो वायरल नहीं हुआ था, वो मैं मेरा फर्स्ट वीडियो था। एंड सेकंड वीडियो जो मैंने डाला था एक पैरेट को फीड करते हुए डाला था जिसकी जिसकी माँ एक्चुअली उसको माँ से बिछड़ गया था आप बोल सकते हो, क्योंकि वो पेड़ से गिरा हुआ था।
हम्म।
एंड मेरे फ्रेंड ने उसे मुझे ला के दिया था कि लाइक इसको कोई शेल्टर अगर है तो मैंने बोला था कि मैं एज अ शेल्टर इसको अपने घर में रख लूँगा।
हम्म।
एंड देन मैंने उस ट्वेंटी ईयर्स के बेबी को फीड किया था कुछ खाना और उसका एक वीडियो डाला था बताते हुए कि अगर आपको ऐसा कुछ इमरजेंसी में किसी की हेल्प करनी पड़ जाए किसी भी पंछी की तो आप इस तरह से कर सकते हो। एंड वो वीडियो मैंने डाल के लगभग तीन महीने के लिए छोड़ दिया था। मैं मुझे याद भी नहीं था कि मैंने डाला है वीडियो। एंड देन जब मेरा नेक्स्ट कंटेंट का टाइम आया था, जब मुझे लगा था कि एक और कंटेंट जाना चाहिए मेरे यूट्यूब पे, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगा था अपने व्यूअर्स के लिए, जब मैंने उसके लिए अपने यूट्यूब को ओपन किया तो मैंने देखा कि मेरा जो चैनल है वो मोनेटाइज हो चुका है।
हम्म। हम्म।
तो काफ़ी ईजी रहा है मेरे लिए। बट उसके बाद फिर मैंने एक दो चैनल स्टार्ट किए जो कि इन्फॉर्मेटिव ही होते हैं ऑब्वियसली, पर उसमें मैं क्वालिटी कंटेंट दे रहा हूँ और इसमें कहीं कहीं आपका लक भी साथ देता है, तो वो अभी तक मोनेटाइज नहीं हुआ है। और जो नए यूट्यूबर्स हैं उनको ये कहना चाहूँगा कि कभी भी आप जब वीडियो बनाते हो ना, हालांकि ये मेरे लिए मोनेटाइज करना बड़ी बात नहीं है, अगर मैं अपने पुराने चैनल के एंड स्क्रीन पर अपने वीडियोस को डालता हूँ तो ऑब्वियस सी बात है कि उससे जो कस्टमर आएंगे वो तुरंत मेरे चैनल पे परमानेंट कस्टमर बन जाएंगे, बिकॉज एक फेस वैल्यू वहाँ पे बन चुका है और लोग आके तुरंत सब्सक्राइब करेंगे। बट मैं उन लोगों को अपने एक पर्टिकुलर चैनल का जो थीम होता है ना, उस थीम पे मैं बस उन्हीं ग्राहकों को लाना चाहता हूँ, उन्हीं लोगों को लाना चाहता हूँ, उन्हीं व्यूअर्स को लाना चाहता हूँ जो उस कंटेंट से रिलेट कर पाएँ।
हम्म।
अब मान लीजिए आपको कुकिंग पसंद है, आपको मैंने पेट की वीडियो दे दी, आप क्या करोगे? आप बोलोगे शशि तो यार मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, देख लेते हैं वीडियो। पाँच सेकंड देखी, सब्सक्राइब लाइक किया, बंद कर दिया कि सामने वाला का दिल रह जाएगा। आपने तो दिल रख दिया, यूट्यूब ने दिल नहीं रखा। यूट्यूब आपको बोलेगा भाई साहब ये क्या डाल रहे हो, पाँच सेकंड में आपका वीडियो जो आपने खुद शेयर किया है उन लोगों को पसंद नहीं आ रही है, बिकॉज़ उसका इंटरेस्ट ही नहीं है ना, उसका इंटरेस्ट नहीं है पेट में, वो तो उसका फ़ील्ड नहीं है, उसको तो कुकिंग देखना है, ठीक है।
हम्म। हाँ। उसका फ़ील्ड ही नहीं है वो इंटरेस्टिंग हाँ।
और अगर आप चुपचाप वीडियो बनाते हो, शेयर नहीं करते हो, फ़ायदा क्या होगा? जिन लोगों तक पहुंचेगा। अब जो लोग सब्सक्राइब वही लोग करेंगे जिन्हें पसंद है वो चीज़।
हम्म।
अब जब वो लोग सब्सक्राइब करेंगे तो आपकी नेक्स्ट वीडियो भी वो देखेंगे, देर तक देखेंगे। यूट्यूब को लगेगा कि चल इसके जितने भी सब्सक्राइबर ज़बरदस्ती के नहीं है, डेड सब्सक्राइबर नहीं है, लाइव सब्सक्राइबर है, जिंदा सब्सक्राइबर है, देख रहे हैं वीडियो को, तो आपका चैनल जो ग्रो करेगा उस लेवल पे आप सोच नहीं पाओगे, ठीक है।
हम्म हम्म।
तो मैं हमेशा बोलता हूँ अपने जो व्यूज़ हैं उसको ऑर्गेनिक रखें, रॉ रखें।
तो ये जो बात इन्होंने कहा ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है। आप जो समझ पा रहे होंगे, आप जैसे छोटा यूट्यूबर है या फिर आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको ये समझना होगा इनका बात जो है, क्योंकि आप लोग क्या करते हैं, आप लोग जो इन्फ्लुएंसर हैं उनके पीछे पड़ते हैं, हाथ पैर जोड़ते हैं कि भाई मेरा वीडियो प्रमोट कर दो, मेरा चैनल प्रमोट कर दो। तो मोटे पैसे भी दे देते हैं, पैसे भी खर्च कर देते हैं।
मोटे पैसे भी दे देते हैं,
बहुत बार आप कई दूर किलोमीटर ट्रैवल करते हैं और उसके बाद उनसे जो आपका प्रमोट करवाने जाते हैं। तो ऐसे में कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि यदि आपका टेक चैनल है तो आप यदि किसी जो टेक क्रिएटर के पास जाएंगे तो हो सके आपको हेल्प मिल जाए।
मिल जाए।
और यदि आप किसी वो टेक क्रिएटर नहीं है, कोई और क्रिएटर है, वो मान लीजिए Pet Hobbies ही हैं, तो इनके पास इनका व्यूअर अलग है, इनका व्यूअर्स को पेट पसंद है, तो आपका टेक को लेके कोई हेल्प नहीं हो सकता।
हाँ, ऑब्वियस सी बात है।
बस ये प्रमोट करने के नाम पे आपको प्रमोट कर देंगे, लेकिन उससे फ़ायदा कुछ नहीं होने वाला, उससे आपको नुकसान होगा। और दूसरा बात है, ये जो सब्सक्राइब सब फॉर सब जो एक स्कीम चल रहा था कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं आपका कर लूंगा, ऐसे जो करते हैं या फिर फैमिली मेंबर को पकड़ पकड़ के उनका फोन लेके सब्सक्राइब करवाते हैं, ये बहुत गलत है।
वो भी एक वो भी एक डेड सब्सक्राइबर बना रहे हैं अपने लिए, और डेड सब्सक्राइबर आपके चैनल को डेड कर देंगे।
हाँ, वो आपका सब्सक्राइबर तो चैनल पे दिख जाएगा, लेकिन वो सब्सक्राइबर आपका वीडियोस व्यू नहीं करेंगे, तो आपका जो है वो डेड सब्सक्राइबर हो गया। आपका यूट्यूब धीरे धीरे ऐसे में वो जो उसका एल्गोरिथम है वो समझ जाएगा कि ये जो सब्सक्राइबर है ये फालतू के सब्सक्राइबर हैं, ये ऐसा कोई तिगड़मबाजी करके या फिर कोई गलत तरीका से ये लिया गया है।
एल्गोरिथम है, वो गिर जाएगा।